तो आइए आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं Myvillage यानी मेरा गाँव पर किस तरह से आपको निबंध लिखना है। हाई स्कूल के विद्यार्थियों के लिए ये सबसे बेस्ट ऐसे है। इसमें अगर आपके गाँव के ऊपर निबंध लिखने को आता है तो आप किस तरह से लिखेंगे। तो इसको शुरुआत करने से इसकी पहले जो है, अगर आप चैनल पर हमारे नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि आपको नए नए आपके कोर्स से संबंधित जो वीडियोज हैं वो प्राप्त होते रहें। तो इसकी शुरुआत करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन में आपको अपने गांव का नाम लिखना है, कहाँ पर ये स्थित है वो लिखना है, किस मुख्य रोड से जुड़ा हुआ है उसके बारे में जानकारी देनी है। तो सबसे पहले introduction. The name of Myvillage is Audapur. जैसे हमने यहाँ पर औदापुर नामक गांव का वर्णन किया है, तो मेरे गांव का नाम औदापुर है। It is situated on the few mile away from Kant Shahjahanpur road. यह कांट शाहजहाँपुर रोड से कुछ मील की दूरी पर स्थित है। तो ये इसका इंट्रोडक्शन हो गया। इसके पश्चात आपको गांव के बारे में, गांव के जो लोग हैं उनके बारे में लिखना है। तो आप यहाँ पर लिखेंगे पीपल ऑफ Myvillage, मेरे गांव के लोग। It has a population of about five thousand persons. इस गांव की आबादी जो है वो पाँच हज़ार व्यक्तियों की है। All the people are honest, सभी लोग जो हैं ईमानदार हैं एंड हार्ड वर्किंग और मेहनती हैं। Most of the villagers are farmers, इसमें से सर्वाधिक ग्रामीण जो हैं वो किसान हैं। तो ये गांव के लोगों के ऊपर हमारा दूसरा हेडिंग हो गया है। इसके बाद में फिर सैनिटेशन यानी स्वच्छता के बारे में लिखिए कि गांव में साफ सफाई की कैसी व्यवस्था है। तो sanitation, Myvillage is clean, मेरा गांव साफ है। It has पक्का रोड्स, इस गांव में पक्की सड़कें हैं। There are drains on both the sides of the streets, गली के दोनों तरफ नालियाँ बनी हुई हैं। इसके बाद में फिर एजुकेशन फैसिलिटीज़, आपके की शिक्षा व्यवस्था क्या है, तो वहाँ पर उसका वर्णन करना है। There is a primary and a junior high school in our village. हमारे गांव में एक प्राइमरी और एक जूनियर हाई स्कूल है।
फिर इसके बाद में गेम्स एंड स्पोर्ट्स, खेल की क्या व्यवस्था है उसके बारे में लिखना है। The students play games, छात्र जो हैं वो खेल खेलते हैं। Some people play volleyball and cricket match near the play ground. समीप में ही जो खेल का मैदान है, काफ़ी बड़ी जो जगह है, वहाँ पर कुछ लोग वॉलीबॉल और कुछ लोग क्रिकेट मैच का आनंद लेते हैं, यानी कि वो क्रिकेट मैच खेलते हैं। फिर अगली हेडिंग है रीजंस फॉर my liking, मेरी पसंद का कारण या मेरी पसंद का उद्देश्य जो भी है वो आपको हेडिंग में लिखना है कि आप मतलब इस स्थान को ही क्यों पसंद करते हैं। तो यहाँ पर देना है फॉर मी, यानी कि मेरे लिए। It is the best place on the earth, ये पृथ्वी का सबसे उत्तम स्थान है। We get fresh air and green vegetables here, हमें यहाँ पर जो है ताज़ी हवा और हरी ताज़ी सब्जियाँ प्राप्त होती हैं। इसके बाद में फिर आपको कंक्लूजन यानी कि उसका उपसंहार लिखना है। तो उपसंहार में आपको क्या लिखना है, केवल एक ही लाइन लिख दीजिएगा, I like Myvillage very much, मैं अपने गांव को बहुत ही पसंद करता हूँ। तो ये था आपका निबंध my village यानी मेरा गांव के ऊपर। ये हमने आपको अपनी बहुत ही सरल भाषा में और सटीक शब्दों का प्रयोग करके यहाँ पर प्रस्तुत किया है। इसमें जो भी गांव का नाम है, अन्य जो चीज़ें हैं, वो आप अपने अकॉर्डिंग अगर लिखना चाहें तो बदल सकते हैं।